नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आपके साथ अमृता पांडे। BPSC से पहले चरण के बहाल हुए शिक्षकों की सत्यापन की जांच जो है वो लगातार थंब इंप्रेशन के जरिए चल रही है। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग शिक्षकों की जांच के लिए थंब इंप्रेशन का कार्य लगातार कर रही है। ऐसे में मुजफ्फरपुर में बत्तीस सौ इक्यावन शिक्षकों की जांच अभी तक हो चुकी है, जिसमें आठ सौ नवासी ऐसे शिक्षक पाए गए हैं जिनका थंब इंप्रेशन मैच नहीं हुआ है। ऐसे में ये आठ सौ नवासी शिक्षक जो हैं वह भी संदिग्ध हालात में देखे जा रहे हैं। अगर इनका थंब इंप्रेशन सही नहीं हुआ और आगे जांच के दौरान यह सही नहीं पाए गए तो विभाग के द्वारा इन पर विशेष कार्रवाई भी की जाएगी। मुजफ्फरपुर जिले में शिक्षकों के बायोमेट्रिक सत्यापन का काम लगातार जारी है। जिला शिक्षा पदाधिकारी अजय कुमार सिंह के अनुसार अब तक जिले में इकतालीस सौ चालीस शिक्षकों का थंब इंप्रेशन सूची के अनुसार हुआ है, जिसमें से आठ सौ नवासी शिक्षकों के थंब इंप्रेशन का मिलान नहीं हो पाया है। ऐसे सभी शिक्षकों को फिलहाल संदिग्ध की सूची में रखा गया है। इन शिक्षकों को विभाग के द्वारा 31 जनवरी के बाद फिर से थंब इंप्रेशन के मिलान के लिए मौका दिया जाएगा। वहीं जिले में हो रही विभागीय जांच के क्रम में फर्जी रूप से बहाल एक शिक्षक पकड़ा भी गया है, जिसके खिलाफ विभाग ने प्राथमिकता दर्ज कराई है। आपको बता दें कि डीईओ के अनुसार अभी बहुत से शिक्षकों की जांच बाकी है। कई शिक्षक ऐसे हैं जो विभागीय निर्देश के बावजूद भी जांच में शामिल नहीं हो रहे हैं। ऐसे शिक्षकों को भी विभाग ने संदिग्ध लोगों की सूची में रखा है। फिलहाल मुजफ्फरपुर के शिक्षा भवन में इसमें मोतीपुर प्रखंड में तैनात 107 शिक्षकों के थंब इंप्रेशन की मिलान नहीं हो पाई है और इसके बाद से लगातार जांच की प्रक्रिया अभी भी चल ही रही है। तो आपको बता दें कि BPSC से पहले चरण में जिन शिक्षकों की बहाली हुई थी उनकी सत्यता की जांच के लिए थंब इंप्रेशन का इस्तेमाल किया जा रहा है। शिक्षा विभाग ने एक पहल शुरू किया था थंब इंप्रेशन का, जिसके तहत फर्जी शिक्षकों को बाहर निकालने की तैयारी चल रही थी। ऐसे में अभी तक मुजफ्फरपुर की बात करें तो मुजफ्फरपुर में बत्तीस सौ इक्यावन शिक्षकों की थंब इंप्रेशन का मिलान हो पाया है, जबकि आठ सौ नवासी शिक्षक ऐसे हैं जिनका थंब इंप्रेशन मैच नहीं हुआ है। ऐसे में इन शिक्षकों को शिक्षा विभाग ने एक और मौका दिया है, जब इनका थंब इंप्रेशन की जांच होगी उस दौरान भी अगर इनकी आ, इनके थंब इंप्रेशन का मिलान नहीं होता है तो ऐसे में इन शिक्षकों को संदिग्ध की श्रेणी में रखा जाएगा और इन पर विशेष रूप से कार्रवाई की जाएगी। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम ऐसे अपडेट्स के लिए The Bihar Top को फॉलो करें। धन्यवाद।